IntellCity, a platform where you can learn, teach, research, and repeat.
Fast Fourier Transform या फिर Discrete Fourier Transform, ये उसकी इलस्ट्रेशन है। आप देख सकते हैं कि टॉप पे जो सिग्नल है ये टाइम डोमेन वर्जन है और बॉटम में आपको उसका फ्रीक्वेंसी डोमेन वर्जन यानी कि magnitude response of that signal नज़र आ रहा है। आप देख सकते हैं कि सिग्नल की फ्रीक्वेंसीज इंक्रीज हो रही है और साथ साथ यहाँ पे पीक भी शिफ्ट होती जा रही है। लाइक यहाँ पर अगर 220 है तो यहाँ पे भी 220 भी पीक आपको नज़र आ रही है। तो ये है illustration of fast Fourier transform, यानी कि जो कि दूसरे मानों में हम ये कह सकते हैं कि ये Discrete Fourier Transform की भी इलस्ट्रेशन है। तो आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि हम Fast Fourier Transform या फिर Discrete Fourier Transform को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं इन MATLAB. प्रीवियस वीडियो में हमने ये देखा था कि हम Discrete Fourier Transform को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं in MATLAB using DFT equations, जो उसका DFT का फॉर्मूला है। आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि हम MATLAB के builtin function को यूज़ करके uh, कैसे हम DFT को इम्प्लीमेंट करते हैं, ये हमने देखना है। तो DFT का एक फास्टर वर्जन है Fast Fourier Transform, जो कि एप्लीकेशन ऑफ DFT ही है, एक्चुअली DFT ही है। तो MATLAB के अंदर Fast Fourier Transform को इम्प्लीमेंट करने का एक builtin function है जो कि है FFT. तो उस FFT को आज हमने यूज़ करना है और हम ये चेक करेंगे कि जो हमने टाइम डोमेन फ्रीक्वेंसी सेट की हैं वो हमें फ्रीक्वेंसी डोमेन में नज़र आ रही हैं कि नहीं आ रही, फ्रीक्वेंसी विजुअलाइजेशन के लिए। तो ऐसा करते हैं कि ये मैंने आपके सामने एक सिग्नल जनरेट किया हुआ है जिसमें एफ एस टेन थाउजेंड मैंने रखी हुई है और sampling time is equal to one over F S, और मैंने अपने सिग्नल की जो फ्रीक्वेंसी है वो फाइव हंड्रेड रखी हुई है और साथ ही मैंने एक टाइम वेक्टर जनरेट किया हुआ है जो कि ज़ीरो से लेके पॉइंट टू सेकेंड्स का है with an increment of sampling time T S. और साथ ही मैंने एक साइनसॉइड जनरेट किया जिसका एम्पलीट्यूड टू है और उसका जो आ, आ, है वो sinusoid with the frequency of five hundred F one. इसको प्लॉट करके देख लेते हैं कि ये आ, किस तरह का सिग्नल हमें दिखाई देता है। जी, तो ये देखें कि आपको एक time domain version of x नज़र आ गया है जो कि ज़ीरो से लेके पॉइंट टू तक इसका टाइम है और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फाइव थाउजेंड है। अब ये फाइव थाउजेंड है या नहीं है चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे हम इसका डी DFT यानी कि FFT अब कैलकुलेट करेंगे, fast Fourier transform. Fast Fourier transform के लिए MATLAB में जो builtin function है वो है FFT. FFT को जस्ट आपने एक सिग्नल देना है जिसका आपने DFT या FFT कैलकुलेट करना है, वो आपको रिटर्न करेगा DFT या फिर FFT कोफिशिएंट्स। अगर आप सेकंड आर्गुमेंट में कुछ भी नहीं देते, लाइक अगर मैं यहाँ पे 64 लिखता हूँ तो ये 64 पॉइंट्स की DFT का कैलकुलेट करके दे देगा। अगर मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखता तो मुझे ये लेंथ ऑफ एक्स जितने DFT कैलकुलेट करके देगा। मतलब।
इसमें DFT पॉइंट्स कितने हो जाएंगे, जितनी लेंथ ऑफ एक्स है। इस वक्त मेरा लेंथ ऑफ एक्स कितना चल रहा है, वर्क स्पेस में जाकर देख लेते हैं, 2000। तो FFT 2000 पॉइंट्स की DFT कैलकुलेट करके मुझे दे देगा और एक्स में स्टोर कर देगा। चेक कर लेते हैं, रन करते हैं। कैपिटल एक्स में आप देख सकते हैं, ये वर्क स्पेस में देखेंगे कि एक्स में 2000 कॉम्प्लेक्स वैल्यूज आ चुकी हैं। अगर मैं यहाँ पे आ, कुछ और लिखता, लाइक मैं यहाँ पे 256 लिखता हूँ, तो एक्स में मतलब DFT पॉइंट्स या FFT पॉइंट्स कितने आए हैं, 256। तो ये एक ट्रिक है। तो फिलहाल मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पे आ, कुछ भी नहीं लिखता, बल्कि एक वेरिएबल ले लेते हैं n, और n को हम इक्वल कर देते हैं लेंथ ऑफ x। आप इस लेंथ ऑफ x की जगह पे कुछ भी लिख सकते हैं, सिक्सटी फोर, टू फिफ्टी सिक्स। और मैं टू पावर में आ, क्यों बात कर रहा हूँ, मतलब मैंने आपको कहा है कि 64 पॉइंट्स भी लिख सकते हैं, यहाँ पे 64 लिख सकते हैं, यहाँ पे 256 लिख सकते हैं, क्योंकि Fast Fourier Transform जो कि DFT की एक्सटेंशन ही है, फास्टर एक्सटेंशन है, ये फास्ट प्रोसेसिंग उस वक्त करेगी जब इसको number of DFT points input पे 2 की पावर में मिलेंगे, लाइक 64, 256, 512, 1024 एक्सेट्रा। तो अगर आप चाहते हैं कि फास्ट प्रोसेसिंग हो तो आपने n की वैल्यू यहाँ पे टू पावर में रखनी है। अब आउटपुट पे आपके पास FFT ने कैपिटल X दे दिया। अब आपने इसमें से मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रम और Phase Spectrum इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं Magnitude Spectrum कैलकुलेट करता हूँ। एब्सोल्यूट, अगर आप इसी DFT या फिर FFT कोफिशिएंट्स का एब्सोल्यूट लेते हैं तो आपको मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स मिल जाएगा। सिमिलरली अगर आप एंगल लेते हैं तो ये आपको Phase Spectrum दे देगा, फेज एक्स। दूसरा ये कि अब आप इसको प्लॉट करके भी देख सकते हैं। मैं यहाँ पे फिगर लिखता हूँ, फिगर में प्लॉट करते हैं, प्लॉट मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स। जरा चेक करते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स क्या नजर आता है। बिल्कुल मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स में आपको आ, क्योंकि हमने नंबर ऑफ DFT पॉइंट्स कितने रखे थे, जितने लेंथ ऑफ एक्स है, तो वो 2000 बनती है। तो देखें एक्स एक्सिस पे 0 से लेकर 2000 तक वैल्यूज हैं, और वाई एक्सिस पे आपको यहाँ पर एक पीक और यहाँ पे दूसरी पीक नजर आ रही है। FFT जब भी आपको रिटर्न करेगा तो वो कोफिशिएंट्स रिटर्न करेगा, बल्कि कोफिशिएंट रिटर्न करेगा, एक्स एक्सिस पे जो फ्रीक्वेंसीज आएंगी वो रिटर्न नहीं करेगा, वो हमने खुद जनरेट करनी है। तो उसके लिए हम ऐसा करते हैं कि एक फ्रीक्वेंसी एक्सिस बना लेते हैं। एक फ्रीक्वेंसी एक्सिस बनाने के लिए आप लिन स्पेस का एक फंक्शन यूज कर रहे हैं। उस लिन स्पेस में आप 0 से लेकर एफ एस तक आपने लिखा और साथ आपने एन लिख दिया। इसका मतलब क्या है?
लिन स्पेस में पहला जो नंबर है वो बताता है कि कहाँ से आपने स्टार्ट करना है और एंड कहाँ पे करना है, एफ एस पे। और ज़ीरो से एफ एस के दरमियान कितने पॉइंट्स आने चाहिए, उतने ही पॉइंट्स जितने पॉइंट्स आपके एक्स में हैं, और एक्स में कितने पॉइंट्स हैं जो आपने एन दिया है। तो दैट इज वाई आपने यहाँ पर एफ एक बना लिया है। अब आप इसे एफ के अगेंस्ट प्लॉट कर सकते हैं। मैं इसे प्लॉट करता हूँ। हमारी सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी एफ एस कितनी थी, टेन थाउजेंड। देखें ज़ीरो से लेके टेन थाउजेंड तक वेक्टर बन चुका है। उस पर आपको दो पीक्स नजर आ रही हैं, एक पीक ये पहली वाली है और दूसरी पीक ये वाली है। इस पीक को जरा, पहली पीक को जरा गौर से देखते हैं कि ये कहाँ पे आ रही है। फाइव हंड्रेड, अप्रॉक्सीमेटली फाइव हंड्रेड। आपका सिग्नल की, सिग्नल की फ्रीक्वेंसी कितनी थी, फाइव हंड्रेड। तो DFT ने एक्चुअली आपको ये बता दिया कि आपके सिग्नल में कौन सी फ्रीक्वेंसी मौजूद है। अब आप ये कहेंगे कि दूसरी पीक क्यों आ रही है, इस पे जरा डिबेट करते हैं। जीरो से लेके एफ एस आप मैक्सिमम कितना, अकॉर्डिंग टू नाइक्विस्ट क्राइटेरिया, आप अपना स्पेक्ट्रम मैक्सिमम कितना विजुलाइज कर सकते हैं, it is F S by two. आप अपने सिग, आप अपने सिग्नल में एफ एस बाय टू से ज्यादा फ्रीक्वेंसीज नहीं देख सकते according to Nyquist criteria. Nyquist criteria के मुताबिक अपनी, आपने अपनी sampling frequency two times of F S से ज्यादा रखनी है, और इसका उल्टा अगर करें तो आप अपने सिग्नल में maximum sorry maximum F S by two से ज़्यादा फ्रीक्वेंसीज नहीं देख सकते। दैट इज़ वाई हम यहाँ पर ऐसा करते हैं कि ज़ीरो से लेके फाइव थाउजेंड तक आपको जो पीक नज़र आ रही है वो ठीक है। फाइव थाउजेंड से लेके टेन थाउजेंड तक जो भी आपको नज़र आ रहा है वो एक्चुअली इसी पहले पोर्शन का मिरर इमेज है। देख लें, यहाँ से ज़ीरो से लेके फाइव हंड्रेड करें तो यहाँ पे आता है, टेन थाउजेंड से पीछे की तरफ फाइव हंड्रेड लें तो ये आता है। Actually it's a mirror version of the first part, that is from zero to five thousand. Five thousand क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि एफ एस बाई टू है। जीरो से लेके एफ एस बाई टू तक जो पोर्शन आपको नजर आएगा वही पोर्शन आपको एफ एस बाई टू से लेके एफ एस तक नजर आएगा। अगर आप इसको जरा थोड़ा सा चेंज करना चाहते हैं इसको आ, आ, तो क्या करें, आपने क्या करना है, आपने अगर मैं सिर्फ और सिर्फ ये जो शुरू वाला पोर्शन है जीरो से लेके एफ एस बाई टू का सिर्फ यही देखना चाहता हूँ, तो मुझे अपना एफ लिमिट करना पड़ेगा जीरो से लेके एफ एस बाई टू तक। अब इसके दरमियान में एन बाई टू पॉइंट्स आएंगे क्योंकि मैं अब पॉइंट्स भी हाफ कर रहा हूँ, हाफ स्पेक्ट्रम देख रहा हूँ, और मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रम भी हमने पूरा नहीं देखना, वन से लेके एन बाई टू तक देखना है। इसको देखते हैं।
तो ये है जी वैलिड स्पेक्ट्रम 0 से लेके 5000 यानी कि एफ एस बाई टू, जिसमें आपको फाइव फाइव हंड्रेड पे पीक नजर आ रही है। अब, अब ऐसा करते हैं कि आ, इसको, इस एक्सिस को पाई के फॉर्मेट में ले जाते हैं। अगर मैं यहाँ पे, आपको पता है कि ज़ीरो से एफ एस का मतलब यही है कि ज़ीरो से लेके टू पाई तक देखना। FFT आपको जब भी कोफिशिएंट्स रिटर्न करता है या DFT आपको कोफिशिएंट रिटर्न करता है, वो टू पाई के पीरियोडिक होते हैं। टू पाई का पीरियोडिक होना या फिर एफ एस का पीरियोडिक होना एक ही बात है। अगर यहाँ पर मैंने ज़ीरो से लेके एफ एस बाई टू लिखा है तो मुझे आ, अगर मैं ज़ीरो से लेके टू पाई लिखूं यहाँ पे तो मुझे पूरा स्पेक्ट्रम नजर आएगा। चेक कर लेते हैं। तो ये हो गया ज़ीरो से लेके पाई तक का स्पेक्ट्रम, जो कि ज़ीरो से लेके सिक्स पॉइंट समथिंग पे जाके एंड होगा। एक्स एक्सिस पे पाइज पड़े हुए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ एक साइड आपने देखनी है, मतलब ज़ीरो से लेके पाई में भी वही होगा जो कि ज़ीरो से लेके एफ एस में था। ज़ीरो से लेके एफ एस में आपको जो चीज़ ज़ीरो से एफ एस बाई टू तक नजर आ रही थी वही एफ एस बाई टू से लेके एफ एस में नजर आ रही थी। The same case is between zero to two pi. जो चीज़, जो कोफिशिएंट्स आपको ज़ीरो से लेके पाई के दरमियान नजर आ रहे हैं वही आपको पाई से लेके टू पाई के दरमियान नजर आ रहे हैं। तो इसलिए अगर आप एक साइड देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ज़ीरो से पाई लिखें, एन बाई टू लिखें, और यहाँ पर भी आप वन से लेके एन बाई टू लिख लें, तो ये आपको स्पेक्ट्रम इसी तरह ही दिखा देगा। एक साइड ज़ीरो से लेके वो देखें थ्री पॉइंट वन टू तक ही, मतलब जो पाई की वैल्यू होता है वहाँ तक आपको दिखाई जा रही है वैल्यूज। और ये आपको जो पीक दिखाई जा रही है ये पाई का वर्जन है। जब आप अपनी फ्रीक्वेंसी हर्ट्स यानी फाइव थाउजेंड को फाइव हंड्रेड जो जो कि आपके सिग्नल की फ्रीक्वेंसी थी उसको पाई में कन्वर्ट करेंगे, रेडियंस में कन्वर्ट करेंगे, तो ये उतनी उस पॉइंट पे जाके आएगी। So let get back to F S by two, जो कि आपको ओरिजिनल ओरिजिनली आपको जो है ना सही हर्ट्स में दे रहा था। तो इसको एक दफ़ा दोबारा से मैं रन करता हूँ जी, तो ये 500 पे आपको आ, दिखा रहा है पीक। अब ऐसा करते हैं कि आ, आपको आ, ये दिखाते हैं कि अगर आप अपने पूरे एक्सिस को, पूरे FFT को सेंट्रलाइज करना चाहते हैं। सेंट्रलाइज का मतलब मतलब ये कि अभी तो let me let me go back, मैं यहाँ से ये चीज़ ख़त्म करने लगा हूँ।
ये था पूरा स्पेक्ट्रम जीरो से लेके एफ एस, जिसमें काम का स्पेक्ट्रम था हाफ, जीरो से लेके जीरो से लेके एफ एस बाई टू, ये काम का था। अगर आप ऐसा करें कि इस पूरे स्पेक्ट्रम को सेंट्रलाइज अगर आप करना चाहते हैं, तो सेंट्रलाइज करने का मतलब ये होता है कि आप इस स्पेक्ट्रम को शिफ्ट कर दें, शिफ्ट कर दें और इस स्पेक्ट्रम को सिमेट्रिक बना दें अक्रॉस जीरो। जीरो से लेके एफ एस में जो कोफिशिएंट्स आ रहे हैं वही कोफिशिएंट्स आने चाहिए minus F S by two से एफ एस बाई टू के दरमियान। माइनस एफ एस बाई टू से एफ एस बाई टू के दरमियान जब हम जाएंगे तो ये भी कंप्लीट रेंज कितनी बनती है, एफ एस, क्योंकि आपको पता है कि आपका जो DFT है ये एफ एस या फिर टू पाई का पीरियोडिक होता है। तो अब हम इसको सेंट्रलाइज करने लगे हैं, जीरो को हम सेंटर में ले आएंगे और इस तरफ minus F S by two हो जाएगा और इस तरफ plus F S by two हो जाएगा। चलें चेक करते हैं इसे। मैं एक्स एक्सिस ज़रा थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, माइनस एफ एस बाई टू से लेके प्लस एफ एस बाई टू और दरमियान में एन पॉइंट्स आ रहे हैं और आपको एक्स को शिफ्ट करना पड़ेगा पहले। तो शिफ्ट करने के लिए FFT शिफ्ट का एक फंक्शन है, वो हम यूज करते हैं। तो एक्स पहले FFT शिफ्ट होगा, बाद में उसमें से Magnitude Spectrum, Phase Spectrum और फिर ये frequency axis according to this FFT shift generate होगा from minus F S by two से एफ एस बाई टू के दरमियान। चेक करते हैं, ये हो गया जी आपका सेंट्रलाइज स्पेक्ट्रम। माइनस फाइव हंड्रेड से लेके जीरो के दरमियान जो चीज़ आपको नजर आ रही है वही चीज़ आपको जीरो से फाइव फाइव थाउजेंड के दरमियान नजर आ रही है, लेकिन दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज है। बात एक ही है, पहले भी स्पेक्ट्रम ठीक था, अब भी स्पेक्ट्रम ठीक है, बस ये डिफरेंट वे है FFT को आ, देखने का। जब भी आपको कोई कहेगा कि सेंट्रलाइज्ड वर्जन ऑफ स्पेक्ट्रम दिखाओ तो आप यहाँ पे FFT शिफ्ट का फंक्शन यूज कर लेंगे और एक्सिस को भी उसी लिहाज से मॉडिफाई कर लेंगे। तो ये हो गया माइनस एफ एस बाई टू से एफ एस बाई टू के दरमियान। चले एक चीज़ और करते हैं, आ, अपने सिग्नल में एम्पलीट्यूड कितना है, टू, जबकि यहाँ पे 500 पर या फिर माइनस ये 500 पे एम्पलीट्यूड आ रहा है 2000, यहाँ पे आने चाहिए 2। तो उसके लिए FFT के साथ एक नॉर्मलाइजेशन फैक्टर होता है जो कि two divide by N multiply by, मतलब टू बाय एन करने के बाद आपने मल्टीप्लाई करने से FFT कोफिशिएंट्स के साथ। तो अब चेक करते हैं, ये नॉर्मलाइजेशन फैक्टर भी साथ रखें ताकि आपको एम्पलीट्यूड भी उतना ही दिखाई दे। अब आप देख रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी कितनी है, Five thousand, sorry five hundred, five hundred है और इसका जो एम्पलीट्यूड है वो टू नज़र आ रहा है। तो इट्स ए अप्रॉक्सीमेशन एक्चुअली। अब यहाँ पे देखते हैं कि uh, इसको ज़रा थोड़ा सा मैं अब बैक लेकर आ रहा हूँ from zero to F S by two, जो कि हमारा वैलिड स्पेक्ट्रम है, वहाँ पे ही लेके चलते हैं। And by two one to length of, sorry length of नहीं, एन बाई टू। अब देखते हैं तो ये ज़ीरो से लेके, सॉरी क्योंकि अब मैंने ज़ीरो से लेके एफ एस बाई टू लिखा है, लेकिन यहाँ पे FFT shift remove नहीं किया था, ये मुझे रिमूव करना पड़ेगा। मैंने रिमूव कर लिया क्योंकि मैं अब सिग्नल को सेंट्रलाइज नहीं देखना चाहता। तो ये मेरे पास वर्जन आ जाएगा FFT का। तो ज़ीरो से लेके फाइव थाउजेंड और एम्पलीट्यूड भी टू है, एग्जैक्टली सारे एम्पलीट्यूड भी मुझे नज़र आ रहा है और फ्रीक्वेंसी भी नज़र आ रही है, उस फ्रीक्वेंसी पे जो एम्पलीट्यूड है वो भी नज़र आ रहा है। तो ऐसा करते हैं कि इसको अब आ, आ, यहाँ पे मैं इसको प्लॉट सही तरह कर रहा हूँ, इसको आर से करते हैं और साथ इसकी लाइन विड्थ भी इंक्रीज कर देते हैं, वन पॉइंट फाइव कर देते हैं, और साथ और नीचे वही चीज़ें, लेकिन अब एक्स एक्सिस पे क्या आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए हर्ट्स और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आएगा, यहाँ पे हम मैग्नीट्यूड लिख लेते हैं और यहाँ पे हम Magnitude spectrum of signal X ये कर लेते हैं। सिमिलरली बिल्कुल यही चीज़ हम रिपीट करते हैं for phase spectrum. Phase spectrum के लिए जस्ट यही चेंज करना है, बाकी सारा कुछ वैसे ही होगा। और यहाँ पे वाई एक्सिस पे फेज आ जाएगा, इट्स अ Phase Spectrum. और इसको प्लॉट करके आप देख लेते हैं कि मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रम और Phase Spectrum आता है। ये मैंने मैग्नीट्यूड की स्पेलिंग गलत लिखी है, Magnitude Spectrum जी। दोबारा रन करते हैं तो लेट मी क्लियर इट, मैं इसे सब प्लॉट में कर देता हूँ, सब प्लॉट टू वन वन, और इसी तरह यहाँ पे sub plot two one two. Second position पे, फर्स्ट पोजीशन पे मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रम डाल देता हूँ, सेकंड पोजीशन पे मैं Phase Spectrum डाल रहा हूँ।
तो ये देखें आपके पास magnitude spectrum of signal x भी आ गया और phase spectrum of signal x भी आ चुका है। तो इस तरह आप FFT कैलकुलेट कर सकते हैं। तो FFT कैलकुलेट करने के लिए uh, आपको जस्ट जो चीज़ें चाहिए वो length of x, sorry N चाहिए। एन क्या है जी, जितने पॉइंट्स की आपने FFT कैलकुलेट करनी है। अगर आप नहीं लिखेंगे तो ये length of x times DFT calculate करके दे देगा आपको। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने आपको बताया है कि FFT कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप लाजमी हमें बताइएगा कमेंट्स में। और दूसरा ये कि जो DFT है वो विदाउट यूजिंग builtin function वो हम प्रीवियस वीडियो में कवर कर चुके हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you.